वेलकम टू लेट्स फैप आज का हमारा टॉपिक है जंदल नौट्स पार फैब्रिकेशन आप प्रेसर वेसल का पार्ट टू में हम आगे के पॉइंट्स टेखेंगे जो हमने पीछे केरी किया था उसके आगे वाले पॉइंट्स देखते हैं इसमें है टेस्टेडे मतेरियल ऊट्णबरिप्रिटियंय के लिए ऊच्प़ाला के उच्चति है वह उ क्या हमेंगे आपका युश्ड़ करने वाहा है यानि कि जो भी pressure vessel में जो material यूज़ करने वाले वो tested होना जरूरी है next point देखते है all external welds shall be wire brush and weld spatter shall be remove यानि जो भी हमारे बाहर के weld है उसको हमें wire brush से साफ करना है और उसकी जो spatter यो सारे remove करके ही pressure vessel भेजना है next vessel shall be completely clean from inside and all dirt, dust, slack etc remove before hydrotesting of vessel है कि हमें अपने vessel को completely clean रखना है अंदर की साइड से उसमें जो dirt, dust, slack यह जो कुछ भी है वो सब remove करना है hydrotesting चालू करने से पहले हमें अपना vessel पूरा clean रखना है उसके बाद ही हमें hydrotesting चालू करना है यह इस no points में दिया हुआ next vessel shall be dry after hydrotesting यह जो हमारा vessel है hydrotest होने के बाद हमें completely dry करना है उसका अच्छे से साफ करके dry करना है ताकि उसमें कोई liquid ना रह जाए और उसके वैसे कोई corrosion erosion का कोई ज्यादा problem अंदर ना है इसलिए completely dry रहना चाहिए next all internal shall be preferably be of removable type and maximum weight of individual piece shall not exceed 20 kg unless noted otherwise on mechanical data sheet यह नहीं इसका मतलब कि जो भी हमारी internal parts है वो removable type होना चाहिए जो वेसल के अंदर जो भी internal parts हमें लगने वाले है जो लगाने वाले है फैप्रिकेशन में जो भी अंदर internal parts है उसको हम removable type रखना है और जो भी हमारा piece है उसका maximum weight 20 kg से ज्यादा नहीं होना चाहिए ताकि आदमी carry जब individual जो removable type है उसका each part का 20 weight 20 kg से ज्यादा नहीं होना चाहिए अगर हमारे mechanical dotter sheet में कोई ऐसी चीज दी है जिसका हम weight उससे कम नहीं रख सकते तो उस case में ही allowed रहेगा कि वो वो चीज हम ज्यादा weight के रख सकते हैं पर जो भी हमारा removable type में जो भी चीजे हो 20 kg के limit से ज्यादा नहीं रखते हैं नेश्ट है only qualified welder shall be deployed for the fabrication of pressure vessel pressure vessel को fabrication करने के लिए हमें qualified welder से ही welding कराना ज़रूरी होता है ताकि इससे हमारा pressure vessel अच्छे से weld हो और उसकी strength पूरी मिले तो यह जो हमने discuss किया इस वीडियो में यह आगे के points हमने जो जंदल नोट से fabrication के pressure vessel में जो ध्यान में रखने होते हैं उसके बारे में इस वीडियो में बताया है उम्मीद है आपको हमारा आज के वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया